गुढ मूर्निंग अलों रुफ यू तो पहले वाले वीडियो में हमने क्या लिया था च deg छपा फर्स टैंजा और समझ घ meas तो अब हम क्या करेंगे आज सेकंडع रेड़ करेंगे तो मुझे बता देक्व कि क्या था फिर्स थेप्चा में एक बच्चा है तो वह स्कूल जा रहा है स्कूल जाता है थ्यद्र जाता है देली अपनी गली और वो किस से मिलता है रोज एक hawker यानि की एक fairy वाले से मिलता है जो कि क्या बेच रहा होता है bangles यानि की चूडिया बेच रहा होता है और वो जब भी बच्चा उस गली से निकलता है तो बता रहा है कि मैं एक hawker यानि की फेरी वाले से मिलता हूं जो हमेशा यह रोता रहता ह कि शूडियां क्रिस्टल ने खी कांचि में इस वह फंश हया कोई जलदी नहीं है किसी चीज की चलदी नहीं है फिर कोई ऐसा रोड नहीं जहांसे जाना चाहिए कोई ऐसी जगें जहां जोंगना प्रका कोंई इससे जानी ताहिन समस्क्नाओ बूस्ट कहला है कि बोलते हुए बैंगर्स क्विस्टल बैंगर्स चूड़ियां कांच की चूड़ियां मतलब बच्चे को यह लग रहा है कि जो होकर है उसका लाइफ बहुत सही है बच्चे की लाइफ से क्यूं क्योंकि उसको कोई भी लेमिट नहीं कि आपको इतने टाइम लेमिट में घर बा जी से आता है जब पूरा दिन कहां पेंड करता है वह रोट पेंड करता है अपना तो इसलिए उसको होकर का लाइफ क्या लग रहा है अच्छा लग रहा हो सोच रहे कि खाश में भी एक होकर होता हम आगे पड़े अब हम आगे पड़ेंगे वेन एट फोर इन आफ्टनून I come back from school I can see through the gate of that house the gardener digging the ground he does what he likes with his spade he soils his clothes with the dust nobody takes him to task if he bakes in the sun or gets wet I wish I were a gardener digging away at the garden with nobody to stop me from digging अब क्या बोल रहा है बच्चा when at four in the afternoon I come back from school जब दिन के चार बच्चते हैं तो मैं स्कूल से बापस आता हूँ I can see through the gate of that house the gardener digging the ground मैं उस घर के gate से देख सकता हूँ कि gardener जो माली है वो digging मतलब खोदना ground खोद रहा है he does what he likes with his spade he soils his clothes with the dust spade होता है कुदाल मतलब वो बच्चा बोल रहा है कि जो gardener है जो माली है वो वही करता है उसके spade के साथ जो उसको पसंद होता है he soil his clothes with the dust वो पूरे अपने जो कपड़े हैं वो किसे dust से मिट्टी से गंदे कर लेता है nobody takes him to task if he bakes in the sun और gets wet कोई भी उसको नहीं ले जाता है टास्क के लिए काम के लिए अगर वो bakes in the sun मतलब जो धूप में सिख जाता है या फिर गीला हो जाता है तो तब भी उसको कोई नहीं ले जाता है काम करने के लिए I wish I were a gardener digging away at the garden with nobody to stop me from digging बच्चा पोल रहा है काश मैं भी gardener होता मैं भी एक माली होता ज्योंकि garden को डिग कर रहा होता गड़ा खोद रहा होता और मुझे कोई भी स्टॉप नहीं कर रहा होता उस टाइम डिगिंग करने से खोदने से तो बच्चा विश्च कर रहा है कि भी होकर होता या फिर खाश मैं भी एक gardener होता जिससे मैं पूरा डे अपने अकॉर्डिंग मेरी मर्जी के साब से spend कर रहा हो तो कोई भी रोक्टो करने वाला नहीं होता तो स्टॉरी क्या है इस पोयम में कि बच्चा क्या कर रहा है अपनी लाइफ कंपेर कर रहा है विद अ होकर और गार्डनर क्यों क्योंकि उसको ऐसा लग रहा है कि इन लोगों को कोई भी रोकता नहीं कोई भी टोकता नहीं है लोग अपना काम अपनी मर्जी से करते हैं यह कि अब बोल रहा है बच्चा बोल रहा है पर हमें पता ही कि कितना मुश्किल होता है इन लोगों के लिए ऐसा काम करना फेरी वालों के लिए भी पूरे दिन रोड पे चलना धू लुग अपनी मरजी से तो नहीं करते हैं तो अब भी वह बच्चा है तो वह समझ जाए कि वह सब अपनी मरजी से करते हैं और उनके पास कोई भी रोग टोप करने वाला नहीं होता तो आपको भी एको बार रीट करना है यह पोयम और टवर्ड स्मार्ग करने है नाओ और पेश नंबर थर्टी हम रीट आउट किया उसको समझा आप क्या करेंगे हैं कोशन multiple choice question choose the correct option multiple मैंने मतलब बताया था आपको multiple मतलब बहुत सारे तो क्या है आपके पास यहां पर बहुत सारे option है आपको उनमें से कोई एक choose करना है जो कि क्या हो correct हो यानि की सही हो फर्स्ट है the child goes to school at जो बच्चा था वो कितनी बचे स्कूल जाता है 745 a.m. सुबे के साथ पैतालेस पे 10 a.m. दस बजे 8 10 या फिर 10 15 a.m. कितनी बचे जाता है वो 10 a.m. next the man who sells the crystal bangles in the poem is a poem में जो crystal bangles बेच रहा है वो आदमी कौन है वेंडर यानि की चोटा दुकानदार ग्रॉसर यानि की ऐचीनी भेशने वाला hawker यानि की फेरी वाला और salesman मतलब दुकान पर सामान भेशने वाला तो कौन है वो एक फेरी वाला तो the c1 is correct then at 4 o'clock the child returns from the चार बजे बच्चा कहां से आता है बापिस market से, school से, garden से या फिर room से कहां से बापिस आता है वो चार बजे लॉट के school से the b option is correct then the word that means to make dirty is lane, soils, digging, task तो lane मतलब क्या होता है गली, soils मतलब हो एक soil मतलब होता है मिट्टी और soils मतलब होता है गंदा करना, digging मतलब को होदना, task मतलब कोई task जो आपको दिया जाता है काम करने के लिए तो make dirty गंदा करने का मतलब क्या होगा? the b option is correct next the child does not want anyone to stop him from बच्चा क्या चाता था कि उसको कोई क्या करने से नहीं रोके going जाने से crying रोने के लिए digging खुदने के लिए running दौने के लिए तो बच्चा क्या चाता था कि कि खाश मैं भी एक बच्चे के चाता था कि मैं भी एक क्या होता गार्डनर होता और मुझे कोई भी नहीं रोक रहा होता किससे digging करने से तो the c option is correct okay and the question answer will do in the next video तब तक के लिए आपको यह फिल करना है in the book thank you